हेलो दोस्तों, स्वस्थ बच्चे के जन्म के लिए प्रेगनेंट महिला को अपने स्वस्थ पर विशेश ध्यान रखना चाहिए। इसके लिए गर्भावस्था के दवरान महिला के खान पान का विशेश ध्यान दिया जाता है। अच्छे खान पान से ही गर्भावस्था महिला स्वस्थ और सेहत मंद रहती है। साथ ही खान पान का सीधा असर उनके बच्चे के सथ पर पड़ता है। वहीं गर्भावस्था महिला के खान पान से ही प्रसब के दवरान होने वाली दिक्कतों से बचा जा सकता है। बच्चे का दिमाग तेज होता है अगर आपके सिसु को भरपूर पोषन मिलेगा तो प्रसब के बाद स्वस्त बच्चे का जन्म होगा ऐसे में गर्भाविस्था में महिला को कुछ चीजों का सेबन जरूर करना चाहिए तो आइए जानते हैं सूपर फूट कौन-कौन से होत होता है पालक में प्रोटीन, फाइबर, बाइटेमिन और कई तरह के मिनरल्स होते हैं जो गर्ब में पल्व है शीशु के बहतर विकास और स्वस्थ के लिए अच्छा होता है गर्भबत्री महिला को पालक का सेबन करना चाहिए इससे अजन्में बच्चे को बहतर स्वस्त और तेज़ दिमाग होता है। दूसरा है अंडा। अंडा भी पोशन से भरपूर होता है। अंडे में प्रोटीन के साथ-साथ बाइटमिन्स और मिन्डेल्स पाए जाते है। अंडे में बाइटमिन पादाम खाने से दिमाग तेज होता है यह बात गर्भवत्री महला और उनके बच्चे पर भी लागू होता है बादाम में काफी न्यूट्रियंस होते हैं जो एक प्रिग्रेंट महला के लिए बहु जरूरी होता है पूरे गर्भावस्था में खाना इससे बच्चे का आगी विकास बेहतर होता है तो आप भी तो चाहती होंगी कि आपका सिसू स्ट्रॉंग पैदा हो बुद्धी वाला हो दिमाग वाला हो उसके बाद ताजे फल फल सेहत के लिए लाबदायक होता है ताजे फलों से बाइटमिन्स मिलते हैं ऐसे में गर्भावस्था में महला आपको संतरा, केला, आम, अंगूर, सेव का सेवन जरूर करना चाहिए या तो जूस का भी आप सेवन कर सकती है उसके बाद दही गर्भवत्ती महला के लिए दही का सेवन बहुत फायदेमंद होता है या बच्चे के लिए फायदेमंद है दही में बाइटमिन C और बहुत स प्रोटीन होता है रोजाना दही का सेवन करने से प्रशब के बाद स्वस्त और विक्षित बच्चे का जन्म होगा तो आप यही चाहती होंगी कि आपका बच्चा स्ट्रांग करना हो दूद जरूर पीने चाहिए रोजाना दूद का सेवन आपको जरूर करना चाहिए एक compromise DUDH में भरपूर पोषक तत्य होते हैं, जो गर्भबती महला और गर्भ में पल रहें सिसू के लिए जरूरी हैं, बहतर विकास के लिए जरूरी है, तो दोश्तों मैं आसा करती हूं, ये जरूर आप अपने डाइट में सामिल करेंगी ताकि आपके सिसू का विकास सही तरीके आपको भी कोई दिकत नहीं हो यह वीडियो कैसा लगा प्लीज बताएं इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक शेर करना ना भूलें आपका बहुत बहुत धेनेवाद थैंक्यों हरे मच